हेलो दूस्तू स्वागत विर्से एक्सप्लोर वाईरेस के एक और नए वीडियो में आज बात करेंगे गुजरात के वडोधरा शेहर के बारे में वडोधरा गुजरात का दूसरा सबसे बड़ा शेहर है ये सहर विश्वा मित्री नदी के किनारे गुजरात की राजधानी गांधी नगर से 141 किलो मेटर की दूरी पर मौजूद है वडोधरा शेहर का पुराना नाम बडोधा हुआ करता था जो 1974 में अधिकारिक रूप से वडोधरा में बदल दिया गया किसी काल में इसे चंदन वती भी कहा जाता था जिसे चंदन नाम के डोडिया राजबूत के नाम से पहचाना गया ये भी माना जाता है कि वडोधरा के नाम का स्तित्व संस्कृत के सब्द वटोधर के बिगडे रूप से बना हुआ है जिसका अर्थ बर्गद का तना होता है नवरात्री जनमास्टमी को वडोद्रा के लोग धूम धाम से मनाते हैं वडोद्रा को संसकार नगरी के नाम से भी जाना जाता है और साथी साथ गुजरात के सांस्कृति केंदर के रूप में भी वडोद्रा को जाना जाता है ये शहर गुजरात के पूर में समुद्र तल से 128 फीट की उंचाई पर 400 वर्ग किलोमेटर के क्षेतर में फैला हुआ है 2011 की जंगरना के अनुसार वडोदरा में लगभग 16,70,000 लोग रहते हैं जिन में 87 प्रतिशत लोग पढ़े लिखे हैं महिला पूरुस अनुपात की बात करें तो इस शहर में 1000 पूरुसों पर 921 महिलाएं पाई जाती हैं वडोदरा सहर में 85,49 प्रतिशत हिंदू हैं इसलाम के 11,40 प्रतिशत लोगों के साथ 1,22 प्रतिशत इसाई, 1,22 प्रतिशत जैन धर्म और 0,90 प्रतिशत लोग सिख और बौद धर्म के हैं ये शहर आर्थिक द्रिश्टी से भी गुजरात के लिए महतवपूर्ण शहर है, O N G C, I P C L, G A C L जैसी नामी कंपनिया वडोदरा में ही शुरू की गई, इसके अलावा केमिकल्स, फर्माशूटिकल, पेट्रोकेमिकल उद्योग भी इनमें शामिल हैं, देश में पावर दफा रंजी ट्रोफी को जीता है, ट्रांस्पोर्ट के मामले में वडोदरा गुजरात के ही नहीं बलकि भारत के महतवपूर्ण शहरों में से एक है, ये सहर दिल्ली मुंबई रेलवे मार्क के बीच में आता है, जिस वज़े से इस सहर में रेलवे की व्यवस्था काफी अच्छी है, वडोदरा में ही भारत का दूसरा ग्रीनेस्ट एरपोर्ट भी मौजूद है, जहां से देश के मुख्य सहरों, महानगरों और टूरिस्टिक सहरों तक सीदी फ्लाइट्स जाती हैं, वडोदरा में भी कई सारे टूरिस्ट अट्रैक्शन्स मौजूद है, जिन जीट की उंची मूर्ती इस जिल की खूबसूरती में चार चांद लगा देती है, रात में जील काफी सुन्दर नजर आती है, इस जील में बोटिंग वगरा को भी एंजोई किया जा सकता है, अगर सुरसागर जील की व्याक्या कम सब्दों में की जाए, तो ये जील सहर की भागदोड भरी जिंदगी से कुछ पल आराम चाहने वालों के लिए बेहत खास है, इसके अलावा लक्समी विलास पैलेस भी काफी प्पुलर है, वडोदरा में मौझूद अठारा सोनब्बे ईस्वी में निर्मित इस पैलेस को भारत के सबसे फेमस महलों की सूची में श खैला हुआ बताया जाता है, आज की वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, अगर अपने शेहर के बारे में वीडियो चाहते हैं तो एक्स्प्लोर वाइरेस को सब्सक्राइब कर लीजिए, और कमेंट में अपने शेहर का नाम लिख कर जरूर बता है, थैक्स फर वाचिंग, स्टे तूने विद एक्स्प्लोर वाइरेस.